अब तो तुम्हें समझ आही गया होगा भंड़सु कि इश्वर के प्रतीक इन मंत्रों का उच्चारण यदि कटिन हो जाए तो उनको लिखा अवश्य जा सकता है क्योंकि जितनी शक्ति इनके स्वर में होती है उतनी ही शक्ति इनकी लिखावट में भी होती है कि तो अब तुम्हारे मन में ये प्रश्ण अवश्य होगा कि तुम्हारे मुकास्तर को असफर करने का उपाय सूझा किसा स्वैंस तुम्हारे जन्म डापा श्री विगन हर्टा कनेश को मेरे विगन हर्टा बार बार मेरे विगन करता क्यों बन जाते हैं एप नभू ये आपका कैसा न्याय है मैंने सदैव आपकी पूजा की आपकी अर्चना की और उसका ये परिणाम दे रहे हैं आप बार बार मुझे ऐसा भलकर आप अपने भक्त की भक्ति का आपमान क्यों कर रहे हैं भक्ति तुम क्या जानो भंडा सुन परमात्मा के प्रति परम प्रेम ही भक्ति है उस प्रेम से जुड़ी श्रद्धा भक्ति है जो तुम ने किया वो भक्ति नहीं स्वार था और अपने जन दाता के प्रती तुम्हारा आचरण सर्वधा अनुचित था मेरा आचरण उचित हो या अनुचित इसका मेरे उपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता मैं वही करूंगा जो मैं करता आया हूँ और हां ये भी सुलो सभी कि गडेश मेरे जन्म दाता नहीं अपितु स्वयम मैं ही अपता जन्म दाता हूँ जिस गडेश जी को आप लोग बहुत ही बुद्धिमान और चतुर कहते हो वो तो बहुत ही सरल है और इसी का लाब उठाया मैंने और विवश किया कि मेरे अकार को साकार करें इसलिए मैं ही स्वयम दोए हूँ मैं ही इश्वर हूँ मैं ही स्वयम दोए हूँ मैं ही इश्वर हूँ यही नहीं मैंने अपने जन्द के पश्चा से अनेक वारूं का लाब उठाया है मोदत के बंधन में बांध कर उन्हें अमर्पुर में ही रहने पर विवश कर दिया था मैंने इतना ही नहीं जब ये बाली का रश्वी प्रभा को पचाने आये थे मैंने फिर इनके स्वभाव का लाब उठाकर इनके सौमने से ही रश्मिक प्रभा को अपने साथ ले गया इन विद्धा के इस अंतिल जरण में तुम तबो गड़ेशी का अवाहं कर अपने स्थान पर उनसे इन विद्धा के हाथों खेर खाने का निवोद कर सकती हो इसलिए इने चतुर समझना तुमारी बहुत बड़ी भूल है देवी भंडा सुख बहुत बोल चुके हो तुम ये मत बूल कि गड़ेश बुद्धी और प्यान के देवता है ओ हो पुना वही राग तो फिर ये बताओ प्रत्येक बार जब मैंने इनका लाब उठाया तो गड़ेश जी ने मुझे रोका क्यों नहीं यदि वास्तों में ये गड़ेश जी मुझसे अधिक चतुर है तो स्विकार करें मेरी चुनावती और मेरे अगले प्याहार को अपनी बुद्धी और चतुराई से रोक कर दिखाए कदाचत तुम्हें पराजत होने की अत्यन शीगरता है इसलिए गड़ेश का हस्तक शेख चाते हो न तुम खोचित है तुम्हारी ये चुनावती स्विकार है मुझे तो भंडा सु अब तुम अपनी सम्पून बुद्धी और चतुराई से अपने अस्तरों का चुनाव करूँ करूँ मैं तुम्हें वचन देती हूँ कि जब तक तुम्हारे अस्तर और उसकी शक्ती के तत्व को समझ कर स्वयम विग्न हर्ता गणेश मुझे उसका तोड़ नहीं सुझाते मैं तुम पल अपने किसी भी अस्तर का प्रहार नहीं करूँ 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 अब ये युद्ध मात्र गणेश की बुद्धी से ही लड़ा जाएगा गणेश की विफलता मेरी विफलता होगी मुझे इस्विकार है माता ने ये युद्धी की कैसी अवस्था रग दी कामर्त और बुद्धी का प्रयो कल्यान के लिए किया जाता है ना कि विनाश के लिए भंडासू उनकी परीक्षप केवल हीने बढ़ चड़ कर बताने से ने अभी तो अफसर आने पर उसके उचित प्रयोक से होती और उसका ग्यान तुम्हें अभी इसी युद्ध में हो जाएगा ग्यात हो जाएगा तुम कि तुम क्या, मैं क्या और ग्यात हो जाएगा कि कौन और क्या है प्रथम पूच गनेश माता ने मुझ पर संपूर में स्रिष्टी की रक्षा का उत्तर दायत वस्वाप दिया पुत्र गनेश मेरे आदेश के अनुसार तुम अभी तक इस युद्ध भूमी से दूर दूर और अब मेरे ही आदेश इस युद्ध में तुम मेरा साथ दो अब हमारे देवी सेडा में कोई भी देवी अपना अस्रित तब तक नहीं उठाएगी जब तक तुम इस दुष्ट की अगले प्रहार का सत्व समझ कर हमें उसका तोड़ नहीं बताएगी माता विश्वास और आशिर्वात प्रत्यक शुरूप से दिखाई नहीं देने पर भी असंभव को संभव बना देते हैं मुझ पर जिस विश्वास के साथ आपने इस दुष्ट की चुनोती स्वीकार की है मैं उस पर खरा उतर सकूँ मुझे इसका आशिर्वात दीजिए हाँ आशिर्वात चाहिए ही आपको कणेशी आप भगवान वश्य हैं किन्तु जिसे आज से पहले ना कोई प्राप्ट कर सका और ना ही कोई प्रयोग कर सका मेरे उस भायंकर और रहस्य महियस्त्र का सामना करना है आपको मैं उसका सामना अवश्य करूँगा भंडासुर्व किन्तों तुम उसका प्रयोग प्रथम और अंतिम बार ही कर पाओगे क्योंकि तुम्हारे साथ तुम्हारे इस महास्त्र का भी अंत होगा और रही बात आशिरवात की तो सबके अस्तित्व और शक्ती की स्त्रोत माता ही तो पंडासुर ये भी भूल गे कि जहां मंगल मूर्थी गनेश पही बंगल शुक्ता है और ये दिव्य प्रकाश उनके आगमन से देवी सेनाम उसी शुक्ता के विस्तार का प्रतीख है माता के आशिरवात की शक्ती का ग्यान तो अब तुम्हें भी होगा भंडासुर क्योंकि अब तुम्हारे जीवन की एक ही संभावदशा है दुरदशा तुम अब अपनी अंतिम पराजय के अत्यंत निकर पहट चुके हो पराजय तो उसकी होती है प्रभू जिसे कुछ कुछ कुछोने का प्रेह हो किन तुम मैं तो अपनी पिजय के लिए कोई भी मुल्य चुका सकता हूं जिसका प्रमान को आपको तभी प्राब्द हुआ था जब फ्वयम अपने हाथों से अपनी प्रिय पुत्री के प्राण छीने थे मैंने इस सचुक महासुरी महास्त्र के होने के कारण विजय के लिए मुझे सेना की कोई आवश्यक्ता नहीं और स्नेयरों भी अपनी दुर्पलता को पराजित कर अपनी जै का वो क्रम आरंब किया जिसका अंत्त मेरे सामने खड़ी इस नारी की पराजैसे ही होगा अब ये युद मैं नहीं मेरा अस्त्र लड़ेगा और ये अस्त्र आपको किसी का स्मर्ण भी करवाएगा ढा कर दोभिएwood भी का वो चात्अ मेरा अस्तव अस्त्र रखवाएग को जब करो다가 का वाँ हो जुद में शत्र याँ होak वो अँड़ अवार्श लादिए। वार्शिध ले अविवड़ बखलेजिते दो हो ! महात अनव रूपी क्या ही यह अत्यांत भयानक परवत बंडा सुरे संथकारी परवत का कैसा भयानक प्रयोग करेखा अब ये मेरा महासुरी अस्त्र और मेरे पीछे स्थित इसकी शक्ती मेरी चानुसार मेरे लिए युद्ध करने के लिए परयापत है महासुरी महास्त्र प्रापकर अपार असुरी शक्ती का स्वामी बन गया है महासुर पंडासुर मैं आप सब को पुनहेक अउसर दे रहा हूँ तो फिलंब किस बात का प्रमानिक कीजिए कि आप सब का कोई अस्तित्व है विजय प्राप्ती के बाद मेरे साथ इस श्रिष्टी पर अनंद काल तक राज करने का अउसर प्राप्ती जिए हाँ हम तयार है अब मेरा अगला और भैंकर प्राहार सहने के लिए तयार हो जाओ तयार हो जाईए असुर समगाट मैशा सुर तक माक्रमण आपको ही करना होगा हाँ एक नारी ने ही आपका अपमान कर आपका वद किया था ना अब इस युद्ध भूमी में इस नारी को पराजित कर अपने उस पराजय का प्रतिशोद लीजिए कर दूमी पराज़ में आपका अपका अपका अछे टेल टेखा थे कि वह जही जहीए कि कि एंद पंड़ासुर के सभी असुर महायोताओं का तो अंत हो चुका, तो फिर ये कौन है? रभू, जब तक आप ये समझ पाएंगे कि ये सब कौन है? क्या है? और मेरे इस अस्त्र का तत्व और तोड़ क्या है? तब तक ये अपने प्रहार में सफल हो चुका होगा और वैसे भी आप पर तो मेरे अस्त्र का दूसरा ही द्वाव होगा दूसरी और रश्मी प्रभा का स्मरण कराकर अपनी महिश सेना का आवाहन किया है तो दूसरी और रश्मी प्रभा का स्मरण कराकर उसने आविश गणिश पर भी मानसिक प्रहार किया है भंडा सुर जो भी किसी को प्रिय होता है उसकी स्मृती दुरबलता रही अपितु प्रेंड मैं तुम्हारे इस महिश आकरमन की तोड को ढून कर करूँगा कौन हो सकते हैं ये महिश क्या हो सकता है इनका मूलततु और क्या है भंडा सुर के इस प्रहार का तोड क्या अपितु कर दो अंच पर अंच और नंच पंच आ П आ अंच यंच अंच आ आज मुझे कुछ सोच क्यों नहीं रहा है कहीं मुझे विलंब ना हो जाए माताएं इस प्रकार कब तक अपनी रक्षा कर सकेंगी मैं अब तनिक भी विलंब नहीं कर सकता किन्तो ये अस्त्र क्या है इसका तोड़ क्या है कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ मैं जो व्यक्ति सुख और दुख दोनों में समता बनाई रखता है वो स्थिर बुद्धी है और ऐसा व्यक्ति हमेशा विजय प्राप्त करता है कर्वाण किन्तो ये ञा到 पक्या है विलंबंशफें पिलंगल GG क्या विलंगलडल में सम्क्ना बंट कर सोझें प्रामपर कर दो ईंस्ते में